I thank God for giving this opportunity to come to you and share the Word of God one more time.
मैं परमेश्वर का धन्यवाद देता हूँ कि परमेश्वर ने मुझे एक और मौका दिया है कि मैं आकर आपको वचन बता सकूँ। इसके लिए मैं परमेश्वर को धन्यवाद देता हूँ।
All those who are hearing this word,
आप सब लोग जो ये वचन सुन रहे हैं, हर एक व्यक्ति,
you are all blessed.
आप सब आशीषित हैं।
You are blessed.
आप आशीषित हैं।
You are the blessed one of God.
आप तो परमेश्वर के आशीषित व्यक्ति हैं।
If you attentively listen what God says,
अगर आप ध्यान से सुनते हैं कि परमेश्वर क्या कहते हैं
and if you receive what God says,
और परमेश्वर जो कहते हैं अगर आप उसे स्वीकार करते हैं,
and if you walk on that,
अगर आप उस पर चलते हैं
so you claim that word,
और आप उस वचन का दावा करते हैं,
you are blessed.
तो आप आशीषित हैं।
No power on this earth can snatch you away.
इस पृथ्वी पर की कोई भी सामर्थ्य आपको छीन नहीं सकती है।
That is what the Bible says.
Bible यही तो कहती है।
Beloved brother and sister,
प्यारे भाइयों और बहनों,
2000 years ago,
2000 साल पहले
the Almighty God,
सर्वशक्तिमान परमेश्वर,
the creator of the whole universe,
पूरी सृष्टि की सृष्टि करने वाले सृष्टिकर्ता परमेश्वर,
came here as a man.
वो मनुष्य के रूप में आ गए।
His name is Jesus.
उसका नाम यीशु है।
Bible say, 1 Timothy 3:16,
Bible कहती है, पहला तीमुथियुस 3:16 में ये इस तरह कहता है,
it says like this, God was manifested in the flesh.
परमेश्वर जो शरीर में प्रकट हुआ,
God was manifested in the flesh.
परमेश्वर जो शरीर में प्रकट हुआ,
God came to this world.
परमेश्वर इस संसार में आए यीशु मसीह में।
His name Jesus. He did.
उसने क्या किया?
And he came for a purpose.
वो तो एक उद्देश्य के लिए आए थे।
He lived there here for 33 and a half years.
वो इस पृथ्वी पर साढ़े तैंतीस साल तक जिए।
After that, he was condemned to death.
उसके बाद उसे मृत्युदंड दे दिया गया था।
They killed him.
उन्होंने उसकी हत्या की,
They crucified him and killed him.
उन्होंने उसे क्रूस पर चढ़ाया और उसे मार दिया और वो मर गए।
He died. He was buried.
वो गाढ़े गए
He came back to life.
और वो फिर से जी उठे और फिर वो स्वर्ग में चले गए।
Then he's gone to heaven. With, with these activities, what happened?
इन कामों के द्वारा क्या हुआ?
Something happened to the people.
लोगों में कुछ न कुछ हुआ।
What is that?
क्या हुआ?
What he has done?
उसने क्या किया?
He came
वो आए
and he took, he completed everything that is supposed to be done according to the law.
और उन्होंने जो कुछ भी व्यवस्था के अनुसार किया जाना था उस काम को पूरा कर दिया।
Everything he has finished,
उसने सब कुछ पूरा कर दिया, पूरा कर दिया और फिर
completed. Then he is ascended to heaven.
वो स्वर्ग में उठाए गए।
When he ascended to heaven, before that he said,
जब वो स्वर्ग में उठाए गए थे उसके पहले प्रभु यीशु ने कहा, उसने कहा,
he said, I will not leave you orphan.
मैं तुम्हें अनाथ नहीं छोड़ूँगा।
Going, but I will not leave you orphan.
मैं जा रहा हूँ, लेकिन मैं तुम्हें अनाथ नहीं छोड़ूँगा।
I am handing over you into the hand of another person,
मैं तुम्हें दूसरे व्यक्ति के हाथ में सौंप कर जा रहा हूँ जो बिल्कुल मेरे जैसे है।
just like me. I'll hand over to you.
मैं तुम लोगों को उसके हाथ में सौंप कर जाऊँगा।
That person, I'll go to heaven, I'll go to the Father.
वो व्यक्ति, मैं जब स्वर्ग में जाऊँगा, पिता के पास में जाऊँगा,
After reaching there, I will send him to you.
वहाँ पहुँचने के बाद मैं उसे तुम्हारे पास में भेजूँगा।
Attentively listen the voice of God.
आप परमेश्वर की वाणी को बहुत ही ध्यान से सुनिए।
What Jesus said.
प्रभु यीशु ने कहा, उसने कहा, वहाँ पहुँचने के बाद मैं उसे यहाँ पर भेजूँगा।
He said, after reaching there, I will send him here. If I don't go, he cannot come.
अगर मैं नहीं जाऊँगा तो वो नहीं आ सकेगा।
When he come, it is for your advantage.
जब वो आएगा तो ये तुम्हारे लाभ के लिए है,
But I don't want to leave you orphan.
पर मैं तुम्हें अनाथ छोड़ना नहीं चाहता हूँ।
Beloved, this is Jesus spoke.
प्रिय लोगों, यही तो यीशु ने कहा था।
It is written in the Bible.
ये बाइबल में लिखा हुआ है।
It is for your advantage.
ये तो आपके लाभ के लिए है।
John chapter 16, verse 7.
यूहन्ना अध्याय 16 वचन 7,
It's for your advantage.
तो भी मैं तुमसे सच कहता हूँ कि मेरा जाना तुम्हारे लिए अच्छा है।
We'll hear the word.
इस वचन को हम सुनते हैं। Nevertheless I tell you the truth, it is for your advantage that I go away, for if I do not go away the helper will not come to you, but if I depart I will send him to you. यहाँ पर ये वचन कहता है, तो भी मैं तुमसे सच कहता हूँ कि मेरा जाना तुम्हारे लिए अच्छा है, क्योंकि यदि मैं न जाऊँ तो वो सहायक तुम्हारे पास न आएगा, परंतु यदि मैं जाऊँगा तो उसे तुम्हारे पास भेजूँगा। उसने कहा, परंतु यदि मैं जाऊँगा तो उसे तुम्हारे पास भेजूँगा।
Beloved, listen, attentive, understand, know it very clearly.
प्रिय लोगों, इसे सुनिए, इसे ध्यान से सुनिए, इसे समझ लीजिए, अच्छे से जान लीजिए, इसे समझ लीजिए, इसे स्वीकार कीजिए, ले लीजिए।
He says, John 14, 16.
उसने कहा, यूहन्ना 14:16 में ये इस तरह से कहता है, मैं पिता से कहूँगा कि वो तुम्हें एक सहायक देगा
It says like this, I will ask the Father, he will give you a helper, the Spirit of truth.
जो कि सत्य का आत्मा है,
He will abide with you forever.
और वो सर्वदा तुम्हारे साथ रहेगा।
A helper
एक सहायक
will be with you forever.
वो सर्वदा तुम्हारे साथ रहेगा।
I'm going.
मैं जा रहा हूँ, मैं तुम्हें अनाथ नहीं छोड़ूँगा।
I will not leave you orphan. I will send a helper to you.
मैं तुम्हारे लिए सहायक भेजूँगा,
He will be with you forever.
वो सर्वदा तुम्हारे साथ रहेगा।
Isn't there?
तो वो वहाँ पर गए, यीशु चले गए
Jesus went on the day of Pentecost.
और फिर पेंटिकोस्ट के दिन
They were all waiting for this promise
वो सब इस प्रतिज्ञा की राह देख रहे थे, क्योंकि यीशु ने कहा, तुम रुके रहो, बाट जोहते रहो, यहाँ पर रुके रहो जब तक कि मैं उसे न भेजूं,
because Jesus said, Wait. Wait here till I send the power from on high.
ऊपर से सामर्थ न भेजूं, तुम यहीं पर रुके रहो। ऐसे यीशु ने कहा, तुम यहीं पर रहो।
You listen, Luke 24:49,
लूका अध्याय 24 वचन 49 में पढ़ते हैं, यीशु यहाँ पर क्या कह रहे हैं, यहाँ पर क्या लिखा है, इस वचन को सुनिए।
what Jesus talking, what is recorded? Listen this word.
Behold, I send the promise of my father upon you,
Behold, I will send the promise of my Father upon you.
but tarry in the city of Jerusalem
Tarry in the city
of Jerusalem until you are endued with power from on high.
until you endued with the power from on high.
लूका का सुसमाचार अध्याय 24 वचन 49 पढ़ते हैं, और देखो जिसकी प्रतिज्ञा मेरे पिता ने की है मैं उसको तुम पर उतारूँगा, और जब तक स्वर्ग से सामर्थ्य न पाओ तब तक तुम इसी नगर में ठहरे रहो।
This is spoken by Jesus 2,000 years ago,
यीशु ने 2000 साल पहले इसे कहा था, स्वयं यीशु ने इसे कहा था,
before he ascended to heaven.
स्वर्ग में उठाए जाने के पहले ही कहा था।
Then he said, Wait till you receive the power from on high.
और फिर उसने कहा, रुको जब तक कि तुम स्वर्ग से सामर्थ न पाओ।
I will ask the Father, I will send you a helper, he will abide with you forever.
मैं पिता से विनती करूँगा और वो तुम्हारे लिए एक सहायक भेजेगा जो सर्वदा तुम्हारे साथ बना रहेगा।
It is for your advantage I go away.
मेरा जाना तो तुम्हारे लिए अच्छा है,
If I don't go, he will not come.
अगर मैं नहीं जाऊँगा तो वो नहीं आएगा।
If I go, it is your advantage.
अगर मैं जाता हूँ तो ये तुम्हारे लाभ के लिए है।
After going, I will send him to you.
मेरे जाने के बाद मैं उसे तुम्हारे पास भेजूँगा।
Are you hearing how the instruction, how God is comforting and talking before departing to us from this earth?
देखिए, यीशु यहाँ पर जाने के पहले कितने अच्छे से निर्देश दे रहे हैं, कितने अच्छे से यहाँ पर बता रहे हैं कि मेरे जाना तुम्हारे लाभ के लिए है।
See the love or care of God.
यहाँ पर आप परमेश्वर के प्रेम को आपके लिए और उसकी परवाह को आपके लिए देखिए।
What is the advantage?
यहाँ पर लाभ क्या है?
What is that he said your advantage?
उसने क्या कहा कि कौन सी बात आपके लाभ के लिए है?
Beloved, why?
प्रिय लोगों,
Because when Jesus was here on this earth,
क्योंकि जब यीशु इस पृथ्वी पर थे,
he was in flesh and blood.
उस समय तो वो शरीर और मांस में थे।
He was here just like we,
वो तो हमारे जैसे ही यहाँ पर थे, हम में से एक के जैसे ही थे,
just like one of us. He, he can be at a time, one place he can be there.
और वो तो एक समय केवल एक ही जगह पर रह सकते थे।
If he come and talk to you in your house,
अगर वो आकर आपके घर में आपसे बात करते
he'll be there or he can't be any other place.
तो वो वहीं पर रहते और वो किसी और जगह पर नहीं जा सकते थे।
But when you go, when you come as a spirit,
लेकिन जब वो गए और जब वो वापस आए तो वो तो आत्मा में आए, पवित्र आत्मा,
Holy Spirit, Spirit of Christ,
मसीह की आत्मा आई।
when he come as a spirit,
और जब वो आत्मा के रूप में आए
he can be all over the world in any place and any time with anybody.
तो वो संसार में किसी भी जगह पर, किसी भी समय, किसी भी व्यक्ति के साथ में हो सकते हैं।
One time, at a time, he can be with anywhere.
एक बार, एक समय में वो कहीं भी हो सकते हैं।
He can be here, you can be in your house, he can be in Africa, you can be in America, you can be this house, that house, wherever you are,
वो यहाँ पर हो सकते हैं, वो आपके घर में भी हो सकते हैं, अफ्रीका में भी हो सकते हैं, अमेरिका में भी हो सकते हैं, वो इस घर में हो सकते हैं, उस घर में, आप जहाँ कहीं भी हैं वहाँ पर वो आपके साथ वहाँ पर।
he can be there with you. That's advantage.
और यही तो लाभ है।
Do you know that?
क्या आप इसे जानते हैं?
He's always there.
वो तो हमेशा आपके साथ में हैं।
After reaching there, on the day of Pentecost, when all the people are celebrating the day of Pentecost,
वहाँ पहुँचने के बाद पेंटिकोस्ट के दिन, जब सब लोग पेंटिकोस्ट के दिन का उत्सव मना रहे थे,
only 120 people are waiting.
तो केवल 120 लोग ही राह देख रहे थे।
God said to wait.
परमेश्वर ने कहा कि तुम यहीं पर ठहरे रहो।
When he was saying this word, there were more than 500 people.
जब वो ये वचन कह रहे थे तो 500 से भी ज्यादा लोग वहाँ पर थे,
Only 120 people were waiting.
लेकिन 120 लोग ही राह देख रहे थे, जो राह देख रहे थे।
At that time, at that time, they were waiting.
उस समय जब वो राह देख रहे थे, यूहन्ना अध्याय 2,
John chapter 2. We'll read from 2 onwards.
हम वचन 2 से आगे पढ़ सकते हैं।
Mm.
एकाएक आकाश से बड़ी आंधी की सी सनसनाहट का शब्द हुआ और उससे सारा घर जहाँ वे बैठे थे गूंज गया और उन्हें आग की सी जीभें फटती हुई दिखाई दी और उनमें से हर एक पर आ ठहरी।
Mm. Mm.
वे सब पवित्र आत्मा से भर गए और जिस प्रकार आत्मा ने उन्हें बोलने की सामर्थ्य दी, वे अन्य अन्य भाषा बोलने लगे।
We'll hear in English.
इसे इंग्लिश में पढ़ते हैं। And suddenly there came a sound from heaven.
You see here, this is what I want to say. Suddenly, there came a sound from heaven.
तब एकाएक हुआ, तब वहाँ पर एकाएक आकाश से बड़ी आंधी की सी सनसनाहट हुई।
Mm.
Sound from heaven and And as of rushing mighty wind,
Mm. Rushing mighty wind
and it filled the whole house
filled the whole house where they were sitting,
where they were sitting. Then there appeared to them divided tongues as of fire,
appeared to them as a divided tongue as a fire.
and one sat upon each of them.
One sat upon each of them.
And they were all filled with the Holy Spirit,
All were filled with the Spirit of God.
and began to speak with other tongues
Began to speak with other
as the Spirit gave them utterance.
Spirit gave them utterances.
देखिए यहाँ पर यह कहता है, एकाएक आकाश से बड़ी आंधी की सी सनसनाहट का शब्द हुआ और उससे सारा घर जहाँ वे बैठे थे गूंज गया और उन्हें आग की सी जीभें फटती हुई दिखाई दी और उनमें से हर एक पर आ ठहरी। वे सब पवित्र आत्मा से भर गए और जिस प्रकार आत्मा ने उन्हें बोलने की सामर्थ्य दी, वे अन्य अन्य भाषा बोलने लगे। वे अन्य अन्य भाषा बोलने लगे।
My beloved, is not ordinary.
मेरे प्रिय लोगों, ये कोई साधारण बात नहीं है।
Then all the people heard that sound, they all gathered there. Next word, continue to read.
और जब सभी लोगों ने जब ये आंधी की सी सनसनाहट का शब्द हुआ, जब इस शब्द को सुना तो जमा हो गए। And they were dwelling in Jerusalem Jews, devout men from every nation under heaven.
Every nation under heaven.
And when sound occurred, the multitude came together and were confused, because everyone heard them speaking in their own language.
Hmm.
Then they were all amazed and marveled, saying to one another, Look, are not all this who speaks Galileans? And how is it that we hear each in our own language in which we were born?
Hmm.
Parthians and Medes.
Okay, see what it is happened.
देखिए यहाँ पर क्या हुआ, वचन कहता है, आकाश के नीचे की हर एक जाति में से भक्त यहूदी यरूशलेम में रह रहे थे।
On that, hmm.
जब ये शब्द हुआ तो भीड़ लग गई और लोग घबरा गए, क्योंकि हर एक को यही सुनाई देता था कि ये मेरी ही भाषा में बोल रहे हैं। वे सब चकित और अचंभित होकर कहने लगे, देखो ये जो बोल रहे हैं क्या सब गलीली नहीं? तो फिर क्यों हम में से हर एक अपनी अपनी जन्मभूमि की भाषा सुनता है? तो फिर हम में से हर एक अपनी अपनी जन्मभूमि की भाषा सुनता है।
See what happened.
देखिए यहाँ क्या हुआ।
Jesus said,
यीशु ने कहा,
I'll go and ask Father, He will give you another helper.
मैं जाकर पिता से मांगूँगा और वो तुम्हें एक और सहायक देगा,
He will be with you forever.
वो सदा के लिए तुम्हारे साथ रहेगा।
The nature of that person who came on that day,
वो व्यक्ति जो उस दिन आया था उसका स्वभाव तो यही था।
it is written here.
यहाँ पर लिखा है,
First, they heard a mighty rushing sound.
पहले तो उन्होंने आंधी की सी सनसनाहट का शब्द सुना था।
And then they saw fire,
और फिर उन्होंने आग देखी।
like a tongue of a divided tongue.
वो तो आग की सी जीभें थी जो उतर आई थी।
Then this fire came and sat upon everyone.
और फिर ये आग उनमें से हर एक के ऊपर आ गई।
The moment it came upon them,
जिस पल ये उन लोगों के ऊपर में आ गई तो वो बोलने लग गए।
they started speaking the language they don't know.
वो ऐसी भाषा में बोलने लगे जिन्हें वो नहीं जानते थे।
They started speaking the languages of the nations, different nations, as God, the Spirit of God gave them utterance.
जैसे परमेश्वर की आत्मा ने उन्हें उच्चारण दिया, वो अलग-अलग देशों की भाषा को बोलने लग गए। वो अलग देशों की भाषा में बोलने लग गए
All the people, by hearing the sound, they gathered there.
और सभी लोग इस आवाज़ को सुनकर वहाँ पर जमा हो गए।
They all marvel.
वो सब हैरान हो गए।
Marvel.
वो हैरान हो गए
Hey, how these people are talking.
कि ये सब लोग ऐसी भाषा में क्यों बोल रहे हैं,
How these people are talking.
ये कैसे बात कर रहे हैं।
Like that, they were, they were afraid, they, they were astonished.
और इस तरह से वो तो हैरान हो चुके थे।
My beloved,
मेरे प्रिय लोगों,
on that day on,
उस दिन से आगे
till this day, all over the world,
आज के इस दिन तक पूरे संसार में
this person is there.
ये व्यक्ति वहाँ पर है।
He is there with you.
ये आपके साथ में है, वो आपके घर में है, वो मेरे घर में है,
He is in your house. He is there in my house. He is there in all over.
वो हर जगह पर है।
God's word.
परमेश्वर का वचन,
Do you know this person is there with you?
वो जानते हैं कि ये व्यक्ति आपके साथ में है।
For what?
किस लिए है?
To help you.
कि आपकी मदद करें,
To help you.
कि आपकी मदद करें।
Beloved, on this world, today, a person is with you.
प्रिय लोगों, इस संसार में आज ये व्यक्ति जो आपके साथ में है,
His name is the Spirit of the Living God, the Holy Spirit.
उसका नाम जीवित परमेश्वर की आत्मा यानी पवित्र आत्मा है।
He is not an ordinary person.
वो कोई साधारण व्यक्ति नहीं है, वो तो हमारी मदद के लिए यहाँ पर है, हमें मदद करने के लिए है कि हमारे साथ में हो,
He is there to help us. Help us to be with us. Always to be with us.
कि हमेशा हमारे साथ में हो।
God says, why God has given him to us?
बस यही तो है। परमेश्वर ने उसे हमें क्यों दिया है?
Because Almighty God personally came, gave himself, and he purchased all the people of the world.
क्योंकि सर्वशक्तिमान परमेश्वर वो तो व्यक्तिगत रूप में आए, उसने खुद को दे दिया और उसने संसार के सभी लोगों को मोल ले लिया है।
He purchased you.
उसने आपको मोल लिया है।
You belongs to God.
आप परमेश्वर के हैं,
You are God's property.
आप परमेश्वर की संपत्ति हैं।
God paid a price and purchased you.
परमेश्वर ने दाम चुकाया है और उसने आपको मोल लिया है।
You are not of your own.
आप अभी अपने खुद के नहीं हैं।
Those who believe Him.
जो उस पर विश्वास करते हैं।
You are not knowing, many don't know about it.
बहुत से लोग उसके बारे में नहीं जानते हैं
And the Spirit of God has taken charge over these people.
और परमेश्वर की आत्मा ने इन लोगों के ऊपर अपना पूरा अधिकार कर लिया है।
Why?
क्यों?
Because the, there is an adversary, the enemy.
क्योंकि क्योंकि वहाँ पर एक शत्रु है जो विरोधी है,
He is there in the world.
वो इस संसार में है।
He is roaming around like a roaring lion,
वो तो गरजने वाले सिंह के समान घूम फिर रहा है
whom he can devour and destroy. He is destroying the whole world.
कि कैसे वो इस पूरे संसार को फाड़ खाए, इन्हें नाश कर दे।
Bible says like that.
Bible इस तरह से कहती है, पहला पतरस पाँच आठ में,
First Peter 5 8. Listen, we are living in, in a place, now in a place.
सुनिए, हम ऐसी जगह पर रह रहे हैं, ऐसी जगह पर हैं।
This is the condition. You see, we'll hear the word.
आइए इस वचन को पढ़ते हैं। Be sober, be vigilant, because your adversary the devil
Be sober, be vigilant. Your adversary, the devil,
walks about like a roaring lion,
walks about like a roaring lion,
seeking whom he may devour.
seeking whom he may devour.
देखिए, वचन ये कहता है, पहला पतरस पाँच नौ ये कहता है, सचेत हो और जागते रहो, क्योंकि तुम्हारा विरोधी शैतान गरजने वाले सिंह के समान इस खोज में रहता है कि किसको फाड़ खाए।
That's why God said, I'm sending a helper.
इसलिए परमेश्वर ने कहा, मैं निश्चय तुम्हारे लिए सहायक भेजूँगा
Be with you forever.
कि वो सर्वदा तुम्हारे साथ में रहे।
With you forever.
वो सर्वदा तुम्हारे साथ में रहे, एक सहायक।
A helper. Do you know that?
क्या आप ये जानते हैं?
The people, those who live on this earth,
जो लोग इस पृथ्वी पर रहते हैं,
do you know him?
क्या आप उसे जानते हैं?
Have you got, have you heard of him?
क्या आपने उसके बारे में सुना है
Like this, a person is there
कि इस तरह का ऐसा कोई व्यक्ति है,
24 hours of the day,
दिन में 24 घंटे,
every second of the day
दिन के हर एक सेकंड में वो आपके साथ है कि आपकी मदद करें, कि आपको बल दे, कि आपको तसल्ली दे, कि आपको सिखाए, शिक्षा दे,
is there with you to help you, to strengthen you, to comfort you, to teach you, to guide you into all truth,
सारे सत्य में आपका मार्गदर्शन करे,
to teach of God, to teach you of God.
कि आपको परमेश्वर के बारे में सिखाएँ।
Have you heard of him?
क्या आपने उसके बारे में सुना है?
Do you know, do you know about him?
क्या आप उसके बारे में जानते हैं?
Beloved, you are not orphan.
प्रिय लोगों, आप अनाथ नहीं हैं,
You are not ordinary.
आप साधारण नहीं हैं।
There is a mighty and marvelous person is with you.
एक बहुत ही सामर्थ्य और बहुत ही अद्भुत व्यक्ति आपके साथ है।
How is he Isaiah chapter 28 2 says,
वो कौन है? यशायाह भविष्यवक्ता की किताब अध्याय 28 वचन दो कहता है, यहाँ ये इस तरह से कहता है, Behold the Lord has mighty and the strong one,
here it says like this Lord as a mighty and strong one,
like a tempest of hail
like a tempest of hail, destroying storm,
and the destroying storm, like a flood of mighty water overflowing,
a flood of mighty waters overflowing.
who will bring them down to the earth with his hand.
And
देखिए ये वचन कहता है, देखो प्रभु के पास एक बलवंत और सामर्थी है जो ओले की वर्षा या उजाड़ने वाली आंधी या बाढ़ की प्रचंड धारा के समान है, वो उसको कठोरता से भूमि पर गिरा देगा। इस तरह कहता है।
my beloved, do you know this person is there with you?
मेरे प्रिय लोगों, क्या आप जानते हैं कि ये व्यक्ति आपके साथ में है?
Have you any time thought of him?
क्या आपने कभी उसके बारे में सोचा है?
If you don't know, if you have not heard, hear it now.
अगर आप उसे नहीं जानते हैं, अगर आपने नहीं सुना है, तो अभी इसे सुन लीजिए, उसे अभी जान लीजिए।
Know him now. His name is the Spirit of the Living God.
उसका नाम है जीवित परमेश्वर का आत्मा।
How is he?
वो कौन है?
He is like a tempest of hail.
वो तो आंधी के जैसे है,
He is like a destroying storm.
वो तो विनाश करने वाले तूफान के जैसे है,
He is like a tempest of hail.
वो तो आंधी के तूफान के जैसे है,
Destroying storm.
वो तो नाश करने वाला तूफान है,
Destroying storm.
वो तो नाश करने वाला तूफान है,
Flood of mighty waters.
वो तो बड़ी प्रचंड बाढ़ के पानी के जैसे है, वो तो सुनामी के जैसे है,
Like a tsunami. That is the nature of the Holy Spirit.
वो तो पवित्र आत्मा का स्वभाव है।
Where is He?
वो कहाँ पर है?
He is there with you.
वो आपके साथ में है।
Tell me who will come and touch you.
मुझे बताइए कि कौन आकर आपको छुएगा,
To whom you will afraid.
किससे वो डरेगा?
Do you know?
क्या आप जानते हैं?
This is what God has done to you.
परमेश्वर ने आपके लिए यही किया है।
Number one, He personally came and paid Himself and purchased you and delivered you from the clutches of the wicked enemy.
नंबर एक, उसने खुद आपके लिए दाम चुकाया और आपको दुष्ट शत्रु के हाथ से पूरी तरह से छुड़ाया है, मुक्त किया है। उसने आपको पूरी तरह से स्वतंत्र कर दिया है।
He already delivered you from the power of darkness.
उसने आपको अंधकार की सामर्थ्य से छुड़ा दिया है
And He has given to you in the hand of the Holy Spirit who is there with you
और उसने आपको पवित्र आत्मा के हाथ में सौंप दिया है जो कि आपके साथ में है।
24 hours of the day
दिन के 24 घंटे कि आपकी मदद करे।
to help you. Do you know Him?
क्या आप उसे जानते हैं?
Why we have to suffer?
हमें क्यों दुख उठाना है?
Why you are to afraid?
आपको क्यों डरना चाहिए?
Why you have to live in fear?
क्यों आपको डर में जीना है?
Because many people don't know.
क्योंकि बहुत से लोग नहीं जानते हैं।
Many are not able to recognize the person who is there with us today.
बहुत से लोग उस व्यक्ति को नहीं जानते हैं कि जो आज हमारे साथ में है।
A person is there with us, very sincere and honest and faithful, powerful person is with us. His name is the Spirit of the Living God, the Holy Spirit.
ये तो बहुत ही सामर्थ्य व्यक्ति है, बहुत ही प्रभावी व्यक्ति है, जो कि जीवित परमेश्वर का आत्मा है और उसका नाम तो पवित्र आत्मा है। ये व्यक्ति हमारे साथ में है। ये प्रभु यीशु मसीह हमारे साथ में है।
Have fellowship with Him.
उसके साथ में संगति रखिए,
Have friendship with Him.
उसके साथ में मित्रता रखिए,
Go to Him and talk with Him.
उसके पास जाइए, उससे बात कीजिए और वो आपको सिखाएँगे, वो आपका मार्गदर्शन करेंगे।
And He will teach you. He will guide you. Beloved, many not aware.
प्रिय लोगों, बहुत से लोग इस बात के बारे में सचेत नहीं हैं।
You are not an ordinary person.
आप कोई साधारण मनुष्य नहीं हैं।
There is a great, highest and greatest person is with you.
एक सबसे महान व्यक्ति आपके साथ में है।
His name is Spirit of the Living God, the Holy Spirit.
उसका नाम जीवित परमेश्वर का आत्मा है, वो तो पवित्र आत्मा है।
I'll continue to encourage you in the next episode.
मैं इसके बारे में आगे बताऊंगा, आपको प्रोत्साहित करूंगा। अगले एपिसोड के कार्यक्रम में मैं आपको बताऊंगा।
Know this.
इसे जान लीजिए।
Jesus said, see, Jesus said, when the Holy Spirit come upon you,
यीशु ने कहा, यीशु ने कहा, जब पवित्र आत्मा आपके ऊपर आएगा,
now He is with you.
अब वो आपके साथ में है।
When He come upon you,
जब वो आपके ऊपर में आएगा
you shall receive power.
तो आप सामर्थ पाएंगे।
You shall be my witness all over the world.
और उसने कहा, तुम पूरे संसार में मेरे गवाह होंगे, साक्षी होंगे,
And you will become a witness for Jesus.
और आप यीशु मसीह के लिए गवाह हो जाएंगे।
You shall receive power.
आप सामर्थ प्राप्त करेंगे।
My beloved brother, you can live on this earth, walking on this earth,
मेरे प्यारे भाइयों, आप इस पृथ्वी पर रह सकते हैं, इस पृथ्वी पर चल सकते हैं परमेश्वर की सामर्थ के साथ।
power of God, not alone.
अपनी सामर्थ में नहीं।
You are not weak.
आप कमजोर नहीं हैं।
You are not to live in fearful.
आपको डर में जीने की जरूरत नहीं है,
There's a mighty person is there with us.
क्योंकि हमारे साथ में एक सामर्थी व्यक्ति है।
He is the Spirit of God, real person.
वो तो परमेश्वर का आत्मा है, वो तो एक असली व्यक्ति है।
Let God give you understanding to know Him,
और परमेश्वर को आप निश्चय समझें और उसे जान लें,
to receive Him.
उसे आप प्राप्त कर ले, स्वीकार करें और आशीषित हो जाएं।
Be blessed. In Jesus' name, you are blessed.
यीशु के नाम में आप आशीषित हैं।